विल्कम टू एकेस राइडर आज मैं जो व्लॉगिंग कर रहा हूं या फिर जो वीडियो बना रहा हूं इसका रीजन यह है मेरे को केटियम का अपने टायर डालाना और मैं दो तीन दिन से प्लानिंग कर रहा हूं प्लानिंग हो नहीं पा रही है हमारी जो बाइक है न हम उसके टायर से बड़ा परिशान है यार इसका रीजन यह है कि पिछला टायर तो एक टायर पहले तिन चाल दिक पहले हमने चेंज कर रहा है था और अगले टायर में फिर प्रॉब्लम है और अगला भी टायर आज इंशालला चेंज कर वा लोगा क्या ह होता है कि जहां पर पंचर होता है ना वहां पर जो फिट यह बत्ति डाल देते हैं ना दो तीन बार सेम जगे से हावा लिखी जोई और फिर मेरा टायर जोगी खराब हो गया आप देखता हूं इंशालला टायर जाकर चैंज करवा लेता हूं और अब इत्ते टाइम अगर तो इतने डाइम ने तो कल सुबह 100% टायर चेंज करवाता हूं और यह खड़ी है हमारी बाइक यह इसका पिसला टायर और इसका जो आगे का टायर है यह देख यह आगे का टायर पुला क्या है हुआ है लाजी खड़ी बहुत गंदी कि अबी मैं यह वाहर निकाल गजा कि अद buraya आपर अब ओंभी मेने अपनी भी रानी का क्या है क्या है क्या हाल टायर का क्या नहीं और अब ही कल कया संडे इसके के लिए मैं सोच रहा हूं कि आज ही मैं टायर जो इसका चेंज करा लेता हूं नाइट में क्यों कैसा है कि कल जहां तक है राइट हो गया रहेगी तो फिर इसमें प्लान बहुत गड़वड होगा सुबा मॉर्निंग में राइट कैंसल हो सकते हैं लेकिन नाइट राइट कल इसके लिए अभी इतने टाइम ही मैं टायर का कराऊंगा और कल तुबा थोड़ा गालिया काम हो गया रहा है वह भी दिखा लूँगा और चलते हैं टायर वाले के पास और रहा जाकि फिर वीडियो जो भी है टायर एक्शेंज कैसे होता है उसकी वीडियो बनाते है चलो ब आदम आ गए टायर वाले अंकल के बास यह है टायर की दुकान यह इंका बोड और अब भी गाड़ी का जा रहा है अगला टायर चेंज होने और आदम बाबा गये हैं अंदर के साइट टायर लें और यह भाई जा रहे गाड़ी का टायर कुल लें इलंकी है कि कैप इह में इलंकी फिटिंग है और एक साइड में इसक्रू फिटिंग है और अपी जो टायर है यह खुल रहे और आदम बाबा इधर मस्ती कर रहे क्या होते आदम बाबा नीचे के साइड जो है उसको जैक लगाना पड़ता है जो जाके गाली उठती यह भाई लोग तब जैक दॉल लादा हो गया आगे आज ही अगरे रवारों इस ट्रयाइम नहीं कर आधा इंटम भी निकल रहाए क्यों बैद निकल रहा है छो सब निकल गया हवा क्या हो एक टेम टैर निकल गया तेयर टाहिँ को आदो कि अ कि दिशना जगए और यह मुंटरों है कि यह तायर आगे हमारे हाथ में और रिंग है सामने और यह ही जगह पे बार बार पंचर होता है दिखो यहां पर कम से कम बार से यह साइट से दिखाता हूं इसके पास पूरे गाड़ी में एक तीन यहां पर इस तीसरा पंचर और यहां तीन और और भी पंचर है करीबन करीबन पांचे पंचर इससे टायर में थे और टायर की जो कॉलिटी थी वो भी कि मतलब खतम हो गए तीडिव और अच्छा कि मैं वक्त पे टाय चिंज करा दिया और यह रिम और साफ कर रहे हैं चाप करके अच्छे से इस्टो कर दिंगे कि यह टायर को फिट कर रही है तरीका मसीन से फिट करने गा फिट कर देंगे कि अधि तर्फ अगले जो है यह टायर लगने जा रहे है और यह टायर हमारा लग रहा है बाइक का और काफी टायम होगा मतलब यह 15 लिट में पूरा काम हो गया ज्यदा टायम नी लगा और यह कल मैं गाड़ी को को सर्विसिंग कराऊंगा दुला उला के दम प्रीन करा दूंगा और आज रात के करीबन साड़े आठ है नौ बज रहे तो दोनों टायर बदल गए टेंचन फ्री हो गई हमारी गाड़ी फुल फीट और पेमेंट करें और चलें घर अभी चलते हैं पेमेंट करने